दस हज़ार के नीचे best smartphones की ये कंपैरिजन है और उनमें से बस पांच हमारी लिस्ट पर आ चुके हैं। ये एक ऐसा सेगमेंट है भाई जहां पांच सौ रुपए में आपका गेम पलट सकता है। देखो दस हजार के नीचे Phone बनाना सब कुछ टॉप लेवल का नहीं डाल सकते, तो भाई इसीलिए आपको बस तगड़े smartphone दिखाएंगे उसमें कैमरा, परफॉर्मेंस, डिस्प्ले, बैटरी कौन सा किस Phone के लिए बेस्ट है वो हम पूरा अच्छे से बता देंगे एंड में। तीन चीजें इस प्राइस पे बहुत इंपॉर्टेंट है, एक फाइव जी सपोर्ट, दूसरा कस्टमर सपोर्ट और तीसरा भाई सॉफ्टवेयर वाला सपोर्ट। सपोर्ट अगर मिल जाए बस मामला सेट। सबसे पहला हमारा smartphone है सैमसंग का F14। देखो हर बार आप जन्म पत्री देके असली अंदाजा नहीं लगा पाओगे, काफी सारे ऐसे ब्रांड होते हैं जो लोग पसंद करते हैं और सैमसंग एक ऐसा ब्रांड है जिसके लिए लोग थोड़े से एक्स्ट्रा पैसा दे देते हैं। एक्सिनोस 1330 प्रोसेसर है, एक डिसेंट प्रोसेसर, आप डिसेंट गेमिंग वेमिंग कर पाओगे। गेमिंग के लिए परफॉर्मेंस वाइज इससे बेटर प्रोसेसर है लिस्ट के ऊपर, बट बैटरी के मामले में भाई एकदम सॉलिड छह हजार एम एच की बैटरी है, पच्चीस वॉट चार्जिंग है, सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स इंचेस का नाइनटी हर्ट्ज एलसीडी वाला पैनल है और सैमसंग के डिस्प्ले जिन लोगों ने यूज करा हुआ है टॉप के रहते हैं। वन यूआई कोर आपको मिलता है। ओवरऑल एक बैलेंस Phone है। ये वाला Phone बेस्ट तो किसी भी चीज में नहीं है, बट एक डिपेंडेबल बैलेंस एक्सपीरियंस मिल जाता है। सैमसंग सॉफ्टवेयर अपडेट भी सबसे लंबे देता है, कस्टमर सपोर्ट और कस्टमर सर्विस सारी चीजें बहुत सॉलिड रहती है। अगर सैमसंग की तरफ से Phone लेना, ये आता है नौ हजार पांच सौ रुपए का राउंड का। इसमें दिक्कत बस ये है कि चार्जर अलग से लेना पड़ता है और क्योंकि वन यूआई कोर है तो सैमसंग के सॉफ्टवेयर के सारे फीचर नहीं मिलते, तो ये दोनों कमी है, बट ओवरऑल सही। नेक्स्ट हमारा आ रहा है भाई आग लगा था लावा ब्लेज टू है ब्लैक कलर का, बट एक चीज लेके आ रहा है जो बीस बीस हजार के smartphone में नहीं आ रही, वो है बैक साइड में पूरा ग्लास। इसके अंदर फाइव जी का सपोर्ट है भाई, आठ बैंड आ रहे हैं, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन है, डुअल फाइव जी है, मतलब दो फाइव जी वाली सिम लगा सकते हो। सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स इंचेस का ninety hertz LCD display, bezel वेजल भी ठीक ठाक है, एक पंच होल वाला डिस्प्ले, एचडी प्लस डिस्प्ले। इस प्राइस पॉइंट पर फुल एचडी आराम से मिल जाते हैं। पचास मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, साथ में एक वीजीए कैमरा है और एक आठ मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। पचास मेगापिक्सल वाला कैमरा फोटो आपकी तगड़ी खींच देता है। कैमरे की ऐप हो सकता है आपको डिसेंट डिसेंट लगे, बट ओवरऑल सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस काफी सॉलिड है, क्योंकि कोई खास ब्लोटवेयर वोटवेयर मिलता नहीं। बट भाई के अंदर कुछ चीजें और नहीं मिलती, जैसे वाइन वाइन एल वन का सपोर्ट, तो अगर आपको नेटफ्लिक्स नेटफ्लिक्स फुल सेटिंग पे देखना है तो आप नहीं देख पाओगे। जैसे ऑटो रोटेट होता है ना, उसमें फिजिकल जायरोस्कोप यूज होता है, वैसे ऑटो रोटेट तो सॉफ्टवेयर से हो जाएगा, बट अगर आप ऐसे रियल रेसिंग या फिर ऐसे गेम खेलते हो ना, जैसे ऐसे साइड साइड घुमा के टिल्ट होता है, उसमें आपको थोड़ी सी दिक्कत आएगी। ये वैसे बहुत बड़ी दिक्कत नहीं है क्योंकि इस प्राइस पॉइंट पे काफी फोन में कॉमन है। बट एक चीज इस प्राइस पॉइंट पे कॉमन नहीं, बैक साइड पे रिंग लाइट लग रखी है। सेल्फी में भी क्वालिटी ठीक ठाक लेता है, बट इस प्राइस पे ठीक है। फोटोज एंड वीडियोस दोनों में ही इंडोर की लाइट थोड़ी सी ज्यादा ब्राइट करता है, बट आउटडोर काफी प्यारी फोटोज ले लेता है अगर आप सही लाइटिंग दो। कलर थोड़े ज्यादा सैचुरेटेड रहते हैं, बट आपको फोटोज में मजा आएगा। बैक साइड से टू के थर्टी एफ पी एस वाली वीडियो भी रिकॉर्ड कर पाओगे एंड गेम वेम खेलने में ज्यादा चैलेंज नहीं आएगा। डायमेंसिटी सिक्स जीरो टू जीरो है, UFS two point two storage, but best processor ये नहीं है लिस्ट पे, इससे भी बेटर है। बैटरी पांच हजार एम एच है, अट्ठारह वॉट का चार्जर मिल जाता है साथ में, और एंड्रॉइड थर्टीन है। एक नंबर और बड़ा होना चाहिए था इसमें। जैसे मैंने आपको बताया भाई, इस प्राइस पॉइंट में सब कुछ परफेक्ट नहीं मिलता, जो कमी है वो भी मैं बता दूंगा, अच्छी चीजें बता दूंगा। एक चीज और, इसमें दो सिम कार्ड लग जाते हैं और एक माइक्रो एसडी कार्ड भी लग जाता है। एक टीबी का लेने जाओगे हो सकता है इस Phone से ज्यादा महंगा पड़ जाए। इस smartphone का प्राइस नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, दस हजार बेसिकली।
नेक्स्ट आ जाता भाई लिस्ट के ऊपर रेडमी का 13C। ये ना आपको देखा देखा सा लगेगा वो, क्योंकि ये और पोको M6 जुड़ो भैया। <laughs> ये ऑन पेपर बिल्कुल ही सेम है, बट डिजाइन में थोड़ा सा चेंज है एंड यहाँ पे लोगों को इधर उधर हो गया, पर हमको नहीं फर्क पड़ता कितना भी कॉपी हो, हमारी गेम बढ़िया चले, फोटो बढ़िया खींचो, वो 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 क्या दिक्कत है। 6.74 इंचेस का एचडी डिस्प्ले है, फुल एचडी आ जाता है इस प्राइस पे, बट इसमें गोरिल्ला ग्लास मिल जाता है। इसका डिजाइन देखने में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, पूरा प्लास्टिक का, बट भाई मजा आता है देख के, हाथ में पकड़ के भी बढ़िया सा लगता है। ग्रीन वाला डेफिनेटली काफी प्रीमियम है, आईआर ब्लास्टर भी लगा रखा। 5G इस लिस्ट पे सारी स्मार्टफोन में बैंड एक दो किसी में आगे पीछे है, वाईफाई 5 एंड दोनों डुअल 5G सिम्स लग जाती हैं, बट इसमें ब्लूटूथ 5.3 भी लगा रखा है, 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, AI वाला सेंसर लगा रखा है, बट एक्चुअली फोटो देख के अच्छे से पता चलता है। बैक से डिटेल्स अच्छी कर लेता है, बट हल्के से कलर फीके फीके रह जाते हैं। इस प्राइस के हिसाब से पोर्ट्रेट्स काफी सॉलिड निकाल लेता है, एजेस में भी अच्छे से कर लेता है बैलेंस। 1080p 30 FPS तक इससे हमने शूट कर रखा है। वैसे सेल्फी 5 मेगापिक्सल का, बट आप ज्यादातर केस में नोटिस नहीं कर पाओगे अनलेस अंधेरा बहुत ज्यादा हो जाए। प्रोसेसर डायमेंसिटी 6100 प्लस लगा रखा है। बाकी सारे कॉम्प्रोमाइजेज इसीलिए झेल रहे हैं क्योंकि ये प्रोसेसर काफी सॉलिड है इस वाले प्राइस के ऊपर। LPDDR4X RAM है, UFS 2.2 है। परफॉर्मेंस में आपको कोई दिक्कत नहीं आई। हॉट ऐप्स हॉट गेम्स बस आपके दिल के अंदर छू जाएंगे। हो सकता है नाम अलग सा दे दियो भाई के अंदर, बट बैटरी 5000 mAh है, 18 वॉट की चार्जिंग सपोर्टेड है, बट चार्जर 10 वॉट का मिलता है। एंड्रॉइड 13 के ऊपर बेस्ड है, बेसिकली MIUI 14 जो होता है, एंड्रॉइड 14 आ जाता है इस प्राइस पे। एक्स्ट्रा जो फीचर्स हैं, वाइड वाइन L1 का सपोर्ट मिल जाता है, डेडिकेटेड सिम स्लॉट्स हैं, एक माइक्रो SD कार्ड भी आप लगा सकते हो, हेडफोन जैक भी है, ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग भी है, और MIUI में काफी सारे कस्टमाइजेशन है। इसमें भी फिजिकल जायरोस्कोप नहीं है, तो रियल रेसिंग टाइप अगर आप गेम खेल रहे हो थोड़ा सा चैलेंज आएगा। 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है जो इस प्राइस पॉइंट पे थोड़ा सा बेटर मिल जाता है। सिंगल स्पीकर ही है। एंड सबसे बड़ा कौन मेरे हिसाब से जो एड्स हैं और जो ब्लोटवेयर है वो भाई कांस्टेंट आपके दिमाग में चिक चिक करेगा। मुझे पर्सनली पसंद नहीं है, इसलिए मैं बताने की कोशिश करता हूँ, बट ओवरऑल परफॉर्मेंस सॉलिड मिल जाती है इसमें। नेक्स्ट आ रहा है भाई पोको का M6 Pro 5G। ये वाला काफी सॉलिड बिका था। जिस टाइम पे ये फोन लॉन्च हुआ था उस टाइम पे पोको के कुछ फोन्स में मदरबोर्ड वाले इशू आ रहे थे। पोको ने थोड़ा बहुत एक्शन लिया था इसको लेके, बट इस वाले स्मार्टफोन के अंदर हमने चेक करा था भाई कोई ज्यादा इशू नहीं आया था। पुरानी वाली भी जो बेस्ट फोन वाली वीडियो अपलोड करी थी एक साल पहले, उसमें भी टॉप कमेंट यही था। हम कोशिश करते हैं भाई अच्छे से लॉन्ग टाइम के लिए टेस्ट करें, बट फोन आने में और रिलीज होने में भाई एक दो दिन का ही टाइम रहता था, तो उसमें हम चेकिंग नहीं कर पाते कि भाई खराब होगा आगे जाके कि नहीं। बट इस वाले के लिए चेकिंग हो चुकी है क्योंकि थोड़े टाइम से चलता हुआ आ रहा है। इस प्राइस पे सबसे बड़ा डिस्प्ले है 6.79 इंचेस का, 90 हर्ट्ज का full HD plus LCD display, Corning Gorilla glass मिल जाता है, बैक साइड में ग्लास भी इसके अंदर लगा रखा है, आईआर ब्लास्टर भी है, IP53 रेटिंग भी है, 5G के 5 बैंड्स हैं, ब्लूटूथ 5.3 है, एक 50 मेगापिक्सल का कैमरा है प्लस 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा लगा रखा है। बट एक चीज बहुत सॉलिड है इस प्राइस पे, वो है इसकी परफॉर्मेंस। स्नैपड्रैगन का 4 Gen 2 स्नैपड्रैगन का 695 आता है, जो तेरह पंद्रह हज़ार के अराउंड आता है। उस प्रोसेसर से भी थोड़ा ज़्यादा पावरफुल है। पाँच हज़ार एम एच बैटरी है, चार्जर मिल रहा है twenty two point five watt का, बट Phone सपोर्ट करता है अट्ठारह वॉट. ये क्या जादू हो रहा है मुझे समझ नहीं आ रहा। एक्स्ट्रा चार्जर पड़े थे, एक दो डाल दिए। हाइपर ओएस मिल जाता है एंड्रॉइड फोर्टीन के साथ, एंड्रॉइड अपडेट मिल रहा है दो साल के, सिक्योरिटी अपडेट मिल रहा है तीन साल के। इसके अंदर बहुत सारी चीजें, वाइंड वाइन एलिमेंट का सपोर्ट मिल जाता है। ये वाला एक काफी परफॉर्मेंस सेंट्रिक Phone है, बट कैमरे में और सॉफ्टवेयर में जहाँ पे हॉट ऐप्स हॉट गेम्स आपको अलग अलग आ रहे हैं एड्स वैड्स, उन सब में थोड़ा सा कटौती मिल जाती है, बट गेम में मजा आएगा। नेक्स्ट है भाई इन्फिनिक्स का हॉट 40i। बाकी सारे जो लिस्ट में ऑलमोस्ट दस हजार वो टच कर रहे हैं। इसका प्राइस हजार रुपए का मैं उस प्राइस के लिए काफी सॉलिड स्पेसिफिकेशन दे रहा है। यूनिसॉक का 606 प्रोसेसर है, 6.56 इंचेस का आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले है, एंड्रॉइड 13 पे आ रहा है, इनका अपना एक्सओएस 13 है। बट एक चीज काफी सॉलिड है वो है इसका कैमरा। 50 मेगापिक्सल का बैक कैमरा है एंड 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, जिसमें डिटेल काफी सॉलिड आती है। पांच हजार एम एच बैटरी, अट्ठारह वॉट का चार्ज। एक चीज मेरे को काफी सॉलिड लगी भाई, इस प्राइस रेंज की बैटरी फ्लैगशिप से भी बेटर हो रही है। फुल एच डी प्लस होना चाहिए था और प्रोसेसर थोड़ा सा और बेटर देते तो काफी सॉलिड रहता। बट भाई मैं जैसा बताया था आपको पाँच सौ रुपए पे गेम चेंज हो रही है, तो हजार रुपए पे तो भाई थोड़ा फर्क आपको फील होगा। बट फाइनल भाई छठा Phone बताने से पहले हम कुछ Extra Callouts देना चाहेंगे, क्योंकि और भी Phone हैं तगड़े हैं जिन्होंने मेहनत करी है बट वो इस लिस्ट पे जस्ट रह गए हैं या फिर उनका प्राइस थोड़ा ज़्यादा कम है तो इसलिए वो कम्पीट नहीं कर पाए दस हज़ार रुपये से। आईटेल का पी फिफ्टी फाइव नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का, सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का एच डी प्लस इसके अंदर डिस्प्ले है, डायमेंसिटी सिक्स जीरो एट जीरो है जो एक डिसेंट प्रोसेसर है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, पचास मेगा पिक्सल का कैमरा है, बट किसी भी चीज़ में बेस्ट नहीं है तो इसलिए हम हल्का सा रहेगा। पोको का सी फिफ्टी वन नौ हज़ार पाँच सौ में मिलता है, रेडमी ट्वेल्व और रियलमी सी फिफ्टी थ्री। रियलमी का सी फिफ्टी थ्री ऑलमोस्ट नौ हज़ार में मिलेगा एंड रेडमी का ट्वेल्व अभी तक टिका हुआ है, ये आपको नौ हज़ार पाँच सौ तक का मिल जाएगा। ये भी तीन सॉलिड Phone है, इनको कॉल आउट देना बनता था। नेक्स्ट है भाई मोटोरोला का जी थर्टी फोर। वैसे दस हज़ार के ऊपर का आता है, ग्यारह हज़ार ऑलमोस्ट पड़ता है इसका प्राइस, बट हज़ार रुपए का इस पे ऊपर बैंक ऑफर लग जाता है ऑलमोस्ट हर टाइम पे, तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए का मिल जाता है। सिक्स पॉइंट फाइव इंच का H D display but one twenty hertz का है। थोड़ा सा एकदम ऑनेस्ट बताऊं, अगर आप होम स्क्रीन पे यूज करो हल्की सी ट्रेल्स की आती है, थोड़ा सा अलग सा तो फील होता है। पांडा ग्लास है, I P fifty two rating है, जो प्रोसेसर भी इसके अंदर स्नैपड्रैगन का सिक्स नाइनटी फाइव है, ये भी भाई पंद्रह हज़ार के अराउंड आ रहा है। एक अच्छा स्टेबल प्रोसेसर है, बहुत सारे Phone में यूज हो रखा है। बीजीएमआई आपकी स्मूथ पे अल्ट्रा पे चल जाती है, प्लस एचडी पे हाई, ये मतलब सारे Phone में सिमिलर सेटिंग पे चलती है, बट न्यू स्टेट अगर आप खेलते हो तो वो भाई 90 एफपीएस पे चलेगी इस Phone में। एक वीगन लेदर का बैक दे रखा है जो इस प्राइस पॉइंट पे नहीं मिलता। और कैमरे में भी मोटोरोला ने काफी मेहनत करी है। एक पचास मेगापिक्सल अच्छा कैमरा, दो मेगापिक्सल मैक्रो है जो आपका इमोशनल सपोर्ट के लिए है, सोलह मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा है। जनरली इस प्राइस पॉइंट पे आठ से छह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आता है। फोटोज भी अच्छी आती हैं, कलर्स रसीले से आपको लगेंगे, बट सिंपल भाषा में फ्रंट एंड बैक कैमरे में पैकेज आपको सॉलिड मिलेगा, डिटेल्स भी सॉलिड मिलेंगी। पाँच हज़ार एम एच बैटरी है, बीस वॉट की चार्जिंग है। अपडेट्स आपको बस एक साल के मिलेंगे एंड्रॉइड वाले, तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट्स मिल जाएंगे। हमने कुछ ट्वीट्स में ऐसा देखा है कि मोटोरोला के अपडेट्स में थोड़ा बहुत डिले हो सकता है। आई होप इसमें टाइम पे आ जाए, बट अभी भी इस सॉफ्टवेयर के साथ ये फोन सॉलिड है। कुछ कुछ एक्साइटिंग चीजें, फाइंड माई इलेवन का सपोर्ट है, डुअल स्पीकर आ रहा है डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ, हेडफोन जैक भी मिल रहा है, सेंसर वेंसर भी सारे हैं, प्रॉक्सिमिटी साइड माउंटेड जायरोस्कोप। बस एक चीज है, हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, तो आपका मतलब दो सिम या फिर एक सिम एक माइक्रो एसडी कार्ड आपका लगता है। तो अब आ गया टाइम हमारे फाइनल शोडाउन का। सबसे पहले बेस्ट डिजाइन, इसमें Extra Callouts में जो हमने smartphone रखा था रियलमी का सी फिफ्टी थ्री बहुत प्यारा दिखता है, एंड उसके साथ साथ लावा में भी ग्लास बैक आती है आपको ब्लेज टू में। बेस्ट कैमरा भाई आपको दो मिल जाते हैं, मोटोरोला का जी थर्टी फोर और सैमसंग का एफ फोर्टीन। बैटरी में भाई छह हज़ार एम एच बस एक ही smartphone दे पाता है, उसके बाद पच्चीस वॉट की चार्जिंग में, बट चार्जर नहीं मिलता है। <laughs> और ये है सैमसंग का एफ फोर्टीन। बेस्ट डिस्प्ले के अंदर भी भाई टॉप पे सैमसंग का 90 हर्ट्ज फुल एच डी डिस्प्ले मिल जाता है। इस प्राइस पॉइंट पे और किसी में भी फुल एच डी नहीं आ रहा है। एंड दूसरा मोटोरोला का 120 हर्ट्ज वाला एल सी डी डिस्प्ले, इस प्राइस पॉइंट में 120 हर्ट्ज भी नहीं आता है, बट इसका डिस्प्ले थोड़ा सा अलग स्टाइल का, हल्का सा आपको ऐप ड्रॉर में ट्रेल सी दिखेंगी, थोड़ा मजा आएगा, बट दोनों ही सॉलिड। बेस्ट परफॉर्मेंस में भाई एक अगर स्ट्रेट विनर देना हो तो पोको का एम सिक्स प्रो। हमने इतने टेस्टिंग करी, गेम्स सब पे सेम ही सेटिंग पे चलती हैं, बस भाई हो सकता है लॉन्ग टर्म में आपको फर्क देखने के लिए मिले। तो भाई आई होप पूरी ऐसा कंफ्यूजन कर दी होगी हमने क्लियर। इस वीडियो को देख के आप अपना smartphone आराम से ले पाएंगे, और हम भाई मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में। Thank you आने के लिए, लव you.